बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री व राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी ने गुरुवार को कहा है कि आरजेडी, कांग्रेस, टीएमसी जैसी दो दर्जन पार्टियां सिर्फ परिवारवाद और भ्रष्टाचार को बचाने के लिए मोर्चा बनाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का विरोध कर रही है। इनके पास विकास का कोई एजेंडा नहीं है। इंडिया गठबंधन नाम के घमंडिया मोर्चे के प्रमुख दलों में परिवारवाद इतना हावी है कि पार्टी का शीर्ष पद परिवार के लिए रिजर्व लगातार रहता है। आरजेडी में लालू प्रसाद यादव आजीवन अध्यक्ष रहेंगे क्या? क्या इस प्रवृत्ति से आजादी नहीं मिलनी चाहिए? सुशील कुमार मोदी ने सवाल खड़ा करते हुए यह साफ कह दिया है कि क्या राजद को इस प्रवृत्ति से आजादी नहीं मिलनी चाहिए? उन्होंने यह साफ कहा है कि आजादी मिलनी चाहिए, क्योंकि वर्षों वर्षों से लालू प्रसाद यादव राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष है। ऐसे में सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि 2024 का लोकसभा चुनाव भ्रष्टाचार इंडिया छोड़ो परिवारवाद इंडिया को देखते हुए छोड़ो और तुष्टिकरण इंडिया छोड़ो के नारे पर लड़ा जाएगा। 1942 में ब्रिटिश पराधीनता से मुक्ति के लिए महात्मा गांधी के नेतृत्व में कहीं ना कहीं क्विट इंडिया आंदोलन शुरू हुआ था, लेकिन आज इकहत्तर साल बाद परिवारवाद, भ्रष्टाचार और वोट बैंक की राजनीति के विरुद्ध फिर इसकी जरूरत है। इस नए भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, तो वहीं जिन लोगों ने गरीबों को धोखा देकर उनके वोट से वर्षों वर्षों तक राज किया है, लेकिन गरीबी मिटाने के बजाय अपनी सात पीढ़ियों के लिए संपत्ति बटोर ली है, वे सब आज प्रधानमंत्री का विरोध कर रहे हैं। ऐसे में क्या ऐसे गहरे भ्रष्टाचार को भारत से बाहर नहीं किया जाना चाहिए? सुशील मोदी ने यह साफ कहा है कि ऐसे लोगों को भारत से बाहर करना चाहिए। बीजेपी नेता ने कहा है कि इन्हीं 24 दलों के केंद्र या राज्य सरकारों की बेलगाम तुष्टिकरण नीति के चलते बिहार, पश्चिम बंगाल, आसाम जैसे सीमावर्ती राज्यों में कहीं ना कहीं बांग्लादेशी रोहिंग्या घुसपैठ की देश की आंतरिक सुरक्षा के लिए गंभीर चुनौती बन गई है। ऐसे में देखा जाए, क्योंकि ऐसे तुष्टिकरण को भारत से भगाना जरूरी नहीं है। क्या उन्होंने यह साफ कर दिया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तीसरी बार सेवा का मौका देकर भारत की जनता इस दौर का क्विट इंडिया मूवमेंट भी सफल बनाएगी, तो वहीं प्रधानमंत्री को एक बार फिर से कहीं ना कहीं पीएम बनाने का काम करेगी। नरेंद्र मोदी फिर से एक बार देश के प्रधानमंत्री बनेंगे तो वहीं भ्रष्टाचार इंडिया को समाप्त कर देंगे। बता दें आपको कि सुशील कुमार मोदी ने महागठबंधन पर विपक्षी एकता पर नया जिस तरीके से नए अलायंस का जिस तरीके से नाम रखा गया इंडिया, उसको लेकर तंज कस रहे थे, तो वहीं जमकर निशाना साध रहे थे। देखने वाली बात यह होगी कि महागठबंधन की तरफ से, इंडिया की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया निकल के आती है। और भी तमाम खबरों के लिए NBC24 के साथ बने रहे। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हो तुम्हारे पेज को लाइक फॉलो कर ले। अगर वीडियो यूट्यूब चैनल पर देख रहे हो तुम्हारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर दे। बहुत बहुत धन्यवाद।